7 दिसंबर और 8 दिसंबर का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ इन दो दिनों के कुंभ राशि फल के बारे में। ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या बनेंगे, किस तरह के परिवर्तन आपको अपनी दिनचर्या में देखने को मिलेंगे, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक देखें और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके जुड़ जाएं चैनल के साथ, क्योंकि यहाँ मिलेगी आपको अपनी राशि से जुड़ी हर एक जानकारी समय पर या फिर समय से पहले। अब देखिए, सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि नक्षत्र के बारे में जान लेते हैं। ये जो 7 दिसंबर का दिन है ये गुरुवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की 10वीं तिथि रहेगी। इस दिन हस्त नक्षत्र है जिसके स्वामी होते हैं सूर्यदेव, और ये जो नक्षत्र है ये शुभ नक्षत्रों की श्रेणी में आता है। आयुष्मान नाम का योग बना हुआ है, इसके स्वामी होते हैं चंद्रदेव। और जहां तक चंद्रमा की स्थिति का सवाल है तो चंद्रमा इस दिन कन्या राशि में विराजमान है केतु के साथ, यानी केतु और चंद्र की युति हुई है। और सूर्य तो वृश्चिक राशि में विराजमान है ही, जो कि मंगल के साथ बैठे हुए हैं ज्येष्ठ नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन रवि योग बना हुआ है। अब 8 दिसंबर की बात करते हैं तो 8 दिसंबर का जो दिन है ये शुक्रवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है। हस्त नक्षत्र रहेगा। हस्त नक्षत्र सुबह 8 बजे तक ही है, लेकिन उसके बाद जो नक्षत्र लगेगा वो लगेगा चित्रा नक्षत्र, और ये नक्षत्र भी शुभ माना जाता है। और अगर मैं योग की बात करूं तो बहुत ही उत्तम योग बनेगा। सौभाग्य नाम का योग है जिसके स्वामी ब्रह्मा जी होते हैं। ये सौभाग्य नाम का योग जैसे कि नाम से प्रतीत होता है बेहद शुभ योग है। चंद्रमा कन्या राशि में रहेंगे आज दोपहर तक, उसके बाद तुला राशि में आ जाएंगे, जहां बहुत अच्छी युति होगी शुक्र के साथ, और यहाँ बन जाएगा आपका गज केसरी राजयोग। और ये जो लक्ष्मी योग है ये बेहद शुभ रिजल्ट देने वाला होगा। सूर्य वृश्चिक राशि मंगल के साथ बैठे हुए हैं ज्येष्ठ नक्षत्र में। अब यहाँ जो योग की बात करूं तो एक रवि योग इस दिन बना हुआ है। तो ये हो गई मेरी ग्रहों की स्थिति। अब इसी के आधार पर चलिए जानते हैं कि इन दो दिनों में क्या कुछ आपको मिलेगा, क्या शुभ रंग रहेगा, क्या शुभ समय रहेगा, क्या उपाय आप कर सकते हैं और इस एकादशी तिथि के कैसे लाभ आप उठा सकते हैं। तो पहले बात करते हैं 7 दिसंबर के बारे में। 7 दिसंबर का दिन आपको कैसे लाभ देने वाला है। तो देखिए, इस दिन की बात कर रहे हैं तो स्वास्थ्य के लिहाज से तो ये दिन बेहद शुभ रहने वाला है। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी कोई दिक्कतें इस दिन नहीं दिखाई दे रही हैं और वैसे भी लाभदायक दिन इसको कहा जा सकता है, क्योंकि आज आप अपने व्यवसाय से मिलने वाले लाभ से बहुत प्रसन्न होने वाले हैं।
सुकून मिलेगा, खुशी मिलेगी। और अपने किसी परिजन को यदि आपने उधार दिया हुआ है तो वो वापस मिल सकता है। और इसके अलावा अगर आप किसी परिजन को उधार देने जा रहे हैं तो उसमें अपने पिता से सलाह मशवरा आप ज़रूर कर लें। पिता से सलाह मशवरा करेंगे तो अच्छा रहेगा। और अगर आपके भाई बहनों से आपका मनमुटाव चल रहा है तो आज उस मनमुटाव को समाप्त करने का दिन हो सकता है। आज आप अपनी दैनिक आवश्यकताओं के लिए भी कुछ खरीदारी करेंगे। घर परिवार से जुड़ी चीज़ों के लिए खरीदारी कर सकते हैं, अपने जीवन साथी को शॉपिंग करा सकते हैं, बच्चों के लिए शॉपिंग कर सकते हैं, माता पिता के लिए कर सकते हैं। तो यानी घर परिवार से जुड़ी जो ज़रूरती चीज़ें हैं उनकी आज आप शॉपिंग करने वाले हैं। यदि आप अपनी संतान के साथ किसी यात्रा पर जाने के बारे में सोच रहे हैं तो हो सकता है उसमें कुछ व्यवधान आ जाए, तो उस व्यवधान को आपको बस आराम से देखना है, जो मौका मिलेगा उसको आपको सेलेक्ट करना है। अब देखिए, इस दिन अगर मैं बात करूं लव बर्ड्स की तो उनको बड़ी समझदारी से काम लेना होगा, क्योंकि आपके रिश्तों में थोड़ी बाधा आती दिखाई दे रही है, कुछ कष्ट आता दिखाई दे रहा है, तो थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी, वरना रातों की नींद भी उड़ सकती है, ऐसी भी हो सकती है। तो जितना अधिक संयम से, समझदारी से काम लेंगे उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा और युवक युवतियों को उतना ज़्यादा पेशेंस रखने की आवश्यकता होगी। लेकिन जिन लोगों ने अभी जल्दी में ही अपना काम की शुरुआत की है, नए करियर की शुरुआत की है, उनके लिए आज का दिन बहुत उत्तम होने वाला है। आज आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि ये दिन आपकी नौकरी में तरक्की देने वाला रहेगा। देखिए, ये जो चंद्रमा की स्थिति है, कन्या राशि में चंद्रमा है जो कि केतु के साथ युति कर रहे हैं, तो ये थोड़ा घरेलू मुद्दों को भी उठा सकता है। ऐसे में क्या होगा, ऐसे में आपको ज़रूरत है कि ये देखने की चीज़ें कहाँ गलत हो रही हैं, उनका परीक्षण आपको करना है, अपने गुस्से पर काबू रखना है, भावनाओं को ध्यान में रखना है और तब काम करना है। एक तरह से कहा जाए तो बस संयम से काम लेना है। संयम से काम लेंगे तो चीज़ें अच्छे से आपके लिए अच्छी होंगी। अब यहाँ अगर इस दिन के महत्वपूर्ण समय की मैं बात करूं तो देखिए, दोपहर तीन बजे से पाँच बजे तक का समय बहुत ही ज़्यादा उत्तम दिखाई दे रहा है। अपने जो भी इंपॉर्टेंट काम है इस समय में अगर आप करेंगे तो अच्छा रहेगा। और नारंगी रंग इस दिन अगर आप पहनते हैं तो वो भी बहुत उत्तम रहेगा। अगर नारंगी आपके पास नहीं है तो आप पीला रंग भी पहन सकते हैं, वो भी आपके लिए उत्तम रहेगा, सौभाग्य को बढ़ाने वाला रहेगा, उत्तम रहने वाला है। धन संपत्ति के मामले में आज का दिन अच्छा है, क्योंकि आज पैसा भी वापस मिल सकता है किसी को उधार दिया हुआ। और जीवन साथी के स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान जरूर रखें। अगर आप शहर से बाहर यात्रा करते हैं तो वहाँ ज़्यादा जान पहचान बनने के योग बन रहे हैं और ये यात्रा भी आपके लिए फ़ायदेमंद दिखाई दे रही है। ये तो जीवन हमेशा कुछ नया और चौंकाने वाली चीज़ों से भरा होता है, सामने आती रहती हैं ऐसी चीज़ें, लेकिन आज आप बहुत ऐसी कुछ ऐसी अनोखी चीज़ों को देखकर खुश हो जाएंगे, खुशी से चौंक जाएंगे। हो सकता है किसी का अनोखा पहलू देख लें, तो उस चीज़ के लिए भी आपके लिए आज का दिन बहुत ही उत्तम बना हुआ है। चलिए अब हम बात करते हैं सात आठ दिसंबर के बारे में। अब आठ दिसंबर का जो दिन है ये एकादशी का दिन है और ये जो एकादशी है ये उत्पन्न एकादशी है।
इस एकादशी के दिन देखिए, कोई भी एकादशी है वो भगवान विष्णु को समर्पित होती है और भगवान विष्णु की पूजा की जाए तो साथ में माँ लक्ष्मी की आराधना तो की ही जाती है। तो माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद मिलेगा, भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलेगा। उनके पूजा पाठ के साथ दिन की शुरुआत करें, बेहतरीन दिन रहेगा। लाभ भी दिखाई दे रहा है। ऑफिस का दिन भी बहुत ही ज़्यादा उत्तम दिखाई दे रहा है, जो आपके व्यक्तित्व को निखारने वाला है। व्यापार लोगों के लिए इनकम के नए सोर्सेज बन रहे हैं। कोई काम मन मुताबिक पूरा होने से मन भी प्रसन्न रहेगा और आप सेहतमंद भी बनेंगे। जीवन साथी के सहयोग से कोई नया काम शुरू करने का मन भी आप बना सकते हैं। आपके जो सोचे हुए काम है ना, वो बहुत जल्दी ही पूरे भी हो जाएंगे। और जिस राशि के लवमेट्स हैं उनको आज किसी तरह का कुछ उपहार मिल सकता है। दाम्पत्य जीवन में भी खुशी भरे पल दिख रहे हैं, खुशियां आपके साथ दिखाई दे रही हैं। अगर आप किसी से प्रेम करते हैं तो आज दिल की बात कहने में आपको सफलता मिलने वाली है। दिल की बात कहना है तो बिल्कुल कह डालिए, क्योंकि मौका अच्छा है और आपके लिए अच्छे रिजल्ट ही मिलने वाले हैं। देखिए, आर्थिक क्षेत्र में जो बहुत व्यस्त थे, आपको बड़ा मौका नहीं मिल रहा था, समय नहीं मिल रहा था, तो आज का दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा है। अपने लिए आप वक्त निकाल पाएंगे अपने कुछ अच्छे कामों को, ज़रूरी कामों को पूरा करने के लिए। या मैं कहूँ तो किसी भी योजना को देखिए, जब आप करते हैं, शुरू करते हैं, तो उसको बिल्कुल भी अधूरा ना छोड़ें। अपना दिमाग लगाएं, पूरा करें। बीच में छोड़ेंगे तो वो चीज़ें आपके लिए नुकसानदेह, आपके करियर के लिए नुकसानदेह हो सकती हैं। तो उनके लिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखने की आवश्यकता ज़रूर होगी। बाकी जो चीज़ें हैं वो आपके लिए अच्छे से काम करने वाली हैं। स्टूडेंट्स के लिए भी दिन जो है वो अच्छा रहेगा और दोनों ही दिन बल्कि मैं कह सकती हूँ स्टूडेंट्स के लिए अच्छे हैं। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेहनत थोड़ी सी बढ़ा दें तो अच्छा रहेगा, उसका रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। उपाय मैं बता चुकी हूँ, इस दिन आपको भगवान विष्णु और माँ लक्ष्मी की आराधना करनी है और कथा जरूर सुने। कथा सुनना बहुत ही उत्तम रहता है, तो उसके उसका भी रिजल्ट आपको अच्छा मिलेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।